आजादी के 75 साल गिरह पर भारत की आजादी का अम्रित महुत सब्सक्राइब छोटा किसान बने देश किश्या रस्ट्रिय केमिकल्स और फटिलाइजर्स लिमिटेट के अनुसंधान यों विकास विभाग ने एक ऐसा जैविक उर्वरक बनाया है जिसकी एक मुठी एक एकड भूमी में विभिन रूपों में प्रयोग की जा सके जियोला की बुनवत्ता नेरी छोटा पाउच एक एकर पे भारी जियोला मूल रूप से एक जैव उर्वरक उत्पाद है जिसमें तीन अलग-अलग सुक्ष्म जिवानू होते हैं जैसे फॉस्पेट सॉलिबलाइजिंग बैक्टिरिया नैड्रोजन फिक्सिंग बैक्टिरिया यह जिवानू अपनी गतिविद्यों के माद्यम से फसलों के पोशक तत्तों की आवशकताओं को आंशिक रूप से पूरा करता है और साथी पौधों को कम मात्रा में जिब्रैलिकम जिब्रैलिकेसी आक्सिंस साइटो काइनिस जैसे ब्रिद्धि नियामत प्रदान करता है यह बिटामिन बी का भी स्रोत है जियोला एक जैविक उर्वरट है जो जल में सत पर सत गुलनशील है इसका पाउच भी जल में घुल जाता है अतहिया पर्यावरन हितैशी है इसकी किमत भी कम है जियोला का एक छोटा पाउच एक एकड़ भूमी में बीजोपचार, जडोपचार, फोलिय यह वो मिट्टी में पौधों की जडों के पास ड्रिप या ड्रेंचिंग के माध्यम से प्रयोग किया जा सकता है इस जैव पुर्वरक की वैत्ता दो वर्सों की होती है यह पौधों को प्रद्धी नियामक भी प्रदान करता है अभी मैं आपको बीजोपचार पद्धती बताना चाहूंगा इसमें हम सिधी तरसे यह बेच तोरा डाल सकते है और हो सके तो थोड़ा सा गुलन करे इसे ताकि सभी बीज को आची तरसे नियूट्रियन की मातरा पोश्यक मातरा मिल सके अभी मैं आपको जड़ प्चार के बार में बताना चाहता हूं जो हमने जो मिश्रन बनाया है जियोला का और वो मिश्रन हम ड्रिक पिरिकेशन थूरू दे सकते हैं या फिर ड्रेंचिंग के अनुसार भी हम दे सकते हैं एक एकड में फसर लगाई धेरो बोरियां खाद की लाई वाहन चालन भंडारन देखो खुबे खर्च कराई मेहनत मजदूरी भी खुब कराई धाक के बस तिन पात पाई माटी ने जब जोर लगाई क्रिशक आए दूनी हो जाई माटी तो सोना उप जाई बस उसकी दिख भाल कराई मृदा स्वास्त अनमोल है मिट्टी की जाच कराकर सिफारिस की गई उरुवरक मात्रा का ही प्रयोग करे RCF को सोसल मेडिया पर फॉलो करने के लिए देखने के लिए आप फेस्बुक, यूटीव, इंस्टाग्राम और ट्यूटर पर क्रिपयाच जाएं जिसका लिंक नीचे दिया जा रहा है धन्यवाद जिसका लिंक नीचे जाएं जिसका लिंक नीचे जाएं